नमस्कार मित्रों, आज बात करेंगे एक इन, ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक की। भारत सरकार की एक बॉडी है जिसका नाम है national dairy development board. अब ये बोर्ड को ये शायद आपने इसका नाम नहीं सुना होगा, तो एक चीज जरूर सुना होगा, mother dairy. Mother dairy जो कंपनी है इसी भारत सरकार की यूनिट के द्वारा यानी national dairy development board के द्वारा ओन की जाती है। ये एक कोऑपरेटिव संस्था है, यानी इसमें किसान और गवर्नमेंट दोनों का स्टॉक रहता है, यानी दोनों के सहयोग से ये कंपनी चलती है। अब मैं इस कंपनी की आज क्यों बात कर रहा हूँ, इस गवर्नमेंट के बोर्ड के द्वारा एक ऐसा बेहतरीन निर्णय लिया गया है जिसका फायदा न केवल आम व्यक्तियों को होगा बल्कि भारत के किसानों का होगा, जिनकी आर्थिक स्थिति वैसे भी national dairy development board ने डिसीजन ये लिया है कि ये ब्राजील से जो सांड होते हैं, जो बुल होते हैं, उसके सीमन की चालीस हजार doses भारत में मंगाएंगे और उनको अलग-अलग भारत के रीजन में एज ए एक्सपेरिमेंट यानी जो गायों की नस्ल है उसको सुधारने का प्रयास किया जाएगा। अब ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्या भारत की जो वर्तमान में अलग-अलग क्षेत्रों में जो भारत में गायों की प्रजातियां हैं, यानी दूध देने वाली गायों की प्रजातियां हैं, वो सही नहीं है या कि दुग्ध उत्पादन की कमी है, क्या है? इसको आगे बेहतरीन तरीके से और भी समझेंगे। तो यदि ये वीडियो अच्छे लगते हैं, इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, तो please subscribe to this channel. देखिए अब अपने आते हैं एक टॉपिक के ऊपर। एक ऐतिहासिक घटना पहले सुनिए, फिर चीजों को आगे भी एक्सप्लेन किया जाएगा। वर्तमान गुजरात में एक क्षेत्र है भावनगर। भावनगर के जो राजा थे उन्होंने गिर गाय उन्होंने गिर गाय गिफ्ट की थी ब्राजील गवर्नमेंट को, उस समय की ब्राजील गवर्नमेंट को। तो इंटरेस्टिंग इसमें क्या है, इसमें यह है भारत के गुजरात क्षेत्र में गाय की एक नस्ल पाई जाती है गिर गाय, बेहद शानदार, अच्छा दूध देने वाली गाय की अच्छी नस्ल मानी जाती है। पर आप बोलेंगे कि गाय को तो हम माता मानते हैं, गाय, गाय का हमारा ऐतिहासिक पौराणिक बहुत ज्यादा महत्व है। ठीक है, पौरा-, ठीक है, पौराणिक महत्व है, गाय को भारतीय संस्कृति में माता माना जाता है। मैं भी आपकी बात से हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ। पर देखिए जब बात प्रैक्टिकली आती है तो चीजें कुछ अलग होती हैं। आप यदि नेट में सर्च कर लीजिए कि किस प्रकार से आवारा पशुओं की समस्या देश के कई राज्यों में अलग-अलग क्षेत्रों में बढ़ रही है, तो आपको चीजें समझ में आ जाएंगी। जिस गाय को गौ माता बोलते हैं उसकी स्थिति उतनी भी अच्छी नहीं है, और जो भी avara pasu होते हैं उसमें अधिकांश गाय और उन्हीं के बछड़े होते हैं। तो जिस गाय को हम माता बोलते हैं उसको घर के बाहर भेज रहे हैं, वो आजकल आवारा दर दर भटक रही है। इसकी क्या वजह हो सकती है? जिस गाय को हम माता बोलते हैं उसको मार के भगा रहे हैं किसान लोग, जो भी गौ-, गौपालक हैं। जब हम प्रैक्टिकली चर्चा करें तो आज के कैपिटलिस्टिक माइंडसेट यानी वाणिज्यवादी बनियावादी सोच वाले व्यक्तियों में हमेशा इकोनॉमिक इंटरेस्ट यानी आर्थिक फायदा ऊपर रखा जाता है।
अब जो गाय है, वर्तमान जो उनकी ब्रीड है, वो ज़्यादा दूध नहीं दे पाती, इसलिए किसानों को उनकी सेवा करना, उसमें इन्वेस्ट करना और जो उनसे रिटर्न मिलता है, वो रिटर्न इतना कम है कि अधिकांश किसान ये सोच रहे हैं कि इस किस्म की गाय नहीं ही रखे तो सही है। तो न केवल भारत की गायों के लिए ये समस्या है, गवर्नमेंट के लिए भी चैलेंज है। चैलेंज कुछ इस प्रकार का है, भाई गवर्नमेंट ये भी नहीं चाहती कि दुग्ध का उत्पादन घट जाए और ये भी नहीं चाहती कि जो आवारा पशुओं की समस्या है ये भी बढ़ती रहे। तो गवर्नमेंट ऑफ india की एक बॉडी national dairy development ने ये कदम उठाया है। अब इससे क्या होगा आगे भी सुनिए। भारत के अलग अलग क्षेत्रों में जो गायों की अलग अलग नस्ल है, तो यदि इसका नेशनल रेशियो दिया जाए तो एक गाय एक दिन में ऑन एन एवरेज आठ लीटर दूध देती है। किसी की गाय कम दे सकती है, किसी की गाय अधिक भी दे सकती है। पर जिस प्रकार के बुल का सीमन इंपोर्ट किया जा रहा है, ब्राजीलियन गवर्नमेंट के साथ इंपोर्ट किया जा रहा है, उस प्रजाति की गायों की जो कैपेसिटी है वो 20 से 22 लीटर दूध देने की है। अब आप सोचेंगे कि किसी दूसरे कंट्री की जो गाय की नस्ल है भारत में कैसे सरवाइव कर पाएगी, तो जो भारत का इन्वायरमेंट है और ब्राजील का इन्वायरमेंट है इसमें बहुत इसमें बहुत ज़्यादा समानता है। दूसरी जो इंटरेस्टिंग बात मैंने आपको पहले बताया था, भावनगर के महाराजा के द्वारा जो गिर गाय की प्योर नस्ल ब्राजीलियन गवर्नमेंट को गिफ्ट की गई थी, उसी को इम्प्रूव करके इन्होंने बेहतरीन तरीके से बेहतरीन तरीके से तैयार किया है, जिसकी आज दूध देने की क्षमता 40 लीटर से और ऑन एन एवरेज यदि देखा जाए तो 20 से 22 लीटर तो देती है। तो कहाँ 8 लीटर, कहाँ 20 से 22 लीटर, बहुत ज़्यादा दो से ढाई गुने का फर्क है। तो ये गवर्नमेंट इसमें सुधार करती है। दूसरी वजह क्या होगी, वैसे तो भारत का जो दुग्ध उत्पादन है संसार में सबसे अधिक है, यानी भारत देश संसार का 25 परसेंट से ज़्यादा दुग्ध का उत्पादन करता है। अमेरिका और चाइना दूसरे और तीसरे स्थान पे हैं, पर जो भारत की जनसंख्या बढ़ रही है, हम हम संसार के सबसे ज़्यादा पॉपुलस कंट्री में निवास करते हैं, सबसे अधिक जनसंख्या है, तो जाहिर सी बात है कि जनसंख्या बढ़ने से दूध और उससे जुड़े हुए उत्पादों की मांग भी बढ़ेगी। मांग बढ़ेगी तो भारत सरकार ऐसे भारत सरकार ऐसे चीज़ों के लिए किसी दूसरे देश में डिपेंड ना हो जाए। इससे ज़रूरी हो जाता है कि भारत में जो गाय हैं उसमें थोड़े सा नस्ल सुधार कर दिया जाए, थोड़ी सी ब्रीड अच्छी कर दी जाए, तो उनका जो दूध देने की कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगा। जहाँ पे सामान्य लोगों को आसानी से उचित रेट में दूध मिल पाएगा, वहीं किसानों को भी इसका मुनाफा होगा। गवर्नमेंट का दोनों तरीके से एक सामंजस्य बैठाना और जो भारत की national dairy development board है और ब्राजील का ministry of agriculture and livestock and food supply जो वहाँ पे गवर्नमेंट की बॉडी है, इसके साथ एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हो गया है। तो चीज़ें सुधार के लिए गवर्नमेंट का ये प्रयास और स्पेशली mother dairy की पेरेंट संस्था national dairy development board का प्रयास आपको किस प्रकार से लगा, यह आप अपने ओपिनियन कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर बताएं। मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक thank you so much for watching this video. Thank you, thank you, thank you.